एक्सरसाइज 7.11 का सॉल्यूशन कर रहे हैं। ये एक्सरसाइज आपका टिका हुआ है प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट Integrals. इनको यदि आप समझ लिया, इनको अप्लाई करना आपको आ गया, तो ये आपका एक्सरसाइज बिल्कुल आसान है। और दोस्तों आपका इंटीग्रल पूरा चैप्टर ही आसान है। ओके, तो इसको यदि आप अच्छा प्रैक्टिस करेंगे तो आप, दोस्तों आपके श्योर है कि अच्छे नंबर आएंगे, 90 प्लस नंबर आएंगे। ये कुछ चैप्टर आप अच्छा कर लो। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम अपनी प्रॉपर्टी काम में लेते हैं, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं। देखिए हम प्रॉपर्टी जानते हैं, यहाँ लिखता हूँ जीरो से एफ ऑफ एक्स, जीरो से ए एक्स की जगह आपका अपर लिमिट माइनस एक्स और डी एक्स। तो यहाँ आपका देखिए क्या आ गया, अपर लिमिट पाई है यानी ए बराबर पाई है, एक्स की जगह आपका पाई माइनस एक्स, और नीचे यहाँ पर ध्यान से देखो एक्स के जगह आपका पाई माइनस एक्स। तो अब ऐसे question को डील करने के लिए आपका बेसिक नॉलेज थोड़ा अच्छा होना जरूरी है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि बेसिक नॉलेज क्या काम आएगा। देखिए दोस्तों, ए एस टी सी को याद कर लीजिए। यहाँ पर जो आपका फर्स्ट चतुर्थांश है यानी फर्स्ट जो क्वाड्रेंट है वो जीरो से पाई बाई टू, ये पाई बाई टू से पाई, और ये पाई से थ्री पाई बाई टू, और ये आपका थ्री पाई बाई टू से टू पाई होता है। तो अब देखिए आपका क्या आ रहा है, पाई माइनस एक्स यानी आपका पाई माइनस एक्स यानी इससे पहले का एंगल, तो ये किस में, सेकंड में है। और सेकंड में देखिए आपका साइन, एस का मतलब क्या है, साइन और कोसेक, ये साइन पॉजिटिव यानी यहाँ पे ये तो पॉजिटिव आ गया, यानी आपका इसके जगह आ गया पाई माइनस एक्स, और इसको अलग अलग कर देते हैं हम। देखिए वन और इसको एक्स बाई वन प्लस, और साइन पाई माइनस एक्स आपका साइन एक्स आ गया। कहाँ से मैंने बता दिया कि यहाँ पे आपका यह है इस सेकंड चतुर्थांश का एंगल है, और सेकंड चतुर्थांश के एंगल में आपका साइन पॉजिटिव होता है। ओके, ऐसा समझ, समझ गया आप, मैं उम्मीद कर रहा हूँ ऐसा हो गया, होता है ये। अब देखो यहाँ पर आपका ये एक्चुअल में क्या है, ध्यान से देखो, सेम टू सेम आई है, तो ये आपका आई है, तो इसको हम इस तरफ लाएंगे तो ये देखो माइनस का है तो इस तरफ आके प्लस का हो जाएगा, तो यहाँ पे आई प्लस आई क्या हो गया, टू आई हो गया, जीरो से पाई ये आ जाता है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये जो टू है ये इसके मल्टीप्लाई में है तो यहाँ इसके डिवाइड में आ गया। अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इसको ऊपर नीचे पाई कांस्टेंट इसको भी बाहर ले लें, यहाँ dx आ रहा है, यहाँ dx आ रहा है। अब इसको ऊपर नीचे हम वन माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दें, ऐसा क्योंकि अभी पता लग जाएगा। तो यहाँ आपका क्या बनेगा, one plus sine x multiply one minus sine x. हम जानते हैं कि आपका a square minus b square बराबर ए माइनस बी गुणा ए प्लस बी होता है। तो यहाँ आपका ये क्या, ये क्या आ जाएगा, देखिए ए की जगह आपका वन है और बी की जगह आपका साइन है, तो वन माइनस साइन स्क्वायर आ जाएगा। और वन माइनस साइन स्क्वायर आपका क्या होता है दोस्तों, कोस स्क्वायर होता है। और कोस स्क्वायर को फिर हम इसके अलग अलग बट्टे में लिख दें तो कोस स्क्वायर एक्स आ गया, और यहाँ इसके बट्टे में और बीच में आपका माइनस चिन्ह है। कोस स्क्वायर एक्स को और हम क्या लिख सकते हैं, कोस एक्स गुना कोस एक्स लिख सकते हैं। फिर अगेन हम क्या करते हैं, आपका वन बाई कोस स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, सेक स्क्वायर एक्स होता है। Cos x by sine x by cos x tan x, और वन बाई कोस एक्स आपका सेक एक्स होता है, ठीक है। फिर इनका अलग अलग इंटीग्रेशन कर देते हैं और साथ में आपका पाई बाई टू चल ही रहा है। सेक स्क्वायर एक्स का दोस्तों इंटीग्रेशन आपका क्या होता है, टेन एक्स होता है, और इसका लिमिट क्या है यहाँ पे जीरो से पाई है। और यहाँ सेक एक्स गुणा टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है आपका सेक एक्स होता है, इसका लिमिट है जीरो से पाई। तो देखिए टेन pi minus tan zero, तो ये आपका टेन पाई क्या होता है, जीरो होता है, ये भी जीरो जीरो हो गया। यहाँ पे sec pi minus sec zero, sec pi दोस्तों आपका माइनस वन होता है और सेक जीरो भी आपका कितना होता है, वन होता है। तो minus one minus one minus two और आपका बाहर माइनस है तो क्या आ गया टू पाई बाई टू और टू से टू कैंसिल हो गया, आपका answer इसका पाई निकल कर आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा लेंदी question है लेकिन आसान है। देखिए यहाँ पे हम ऐसे question को कैसे डील करते हैं, यहाँ पे हम ओड इवन चेक करते हैं। यदि आपका ओड निकल जाता है तो इसका वैल्यू जीरो आ जाएगा, इवन निकलता है तो आगे कैलकुलेशन करना पड़ता है, तो बिल्कुल सिंपल है। ओड इवन का कैसे चेक करते हैं, हम यहाँ पे आपका साइन जो x है इसकी जगह माइनस एक्स ले लेते हैं। ठीक है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, इसका होल पावर सेवन। और हम जानते हैं कि साइन माइनस एक्स क्या होता है, आपका माइनस साइन एक्स होता है, इसका पावर सेवन है। और हम जानते हैं कोई संख्या यदि माइनस की है और उसका पावर ओड है तो साथ क्या है, देखिए ओड है तो आपका माइनस बाहर आ जाता है और उसका पावर लिख देते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ लिखेंगे therefore sine seven x is an odd function. ठीक है, इट इज नोन that या वी नो that, यहाँ लिखेंगे we know that integration of minus a से a f of x d x is equals to zero when f of x is odd. Okay, हम जानते हैं कि आपका माइनस ए से, जैसे यहाँ से यहाँ पर क्या है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है, तो माइनस ए से f of x d x zero हो जाता है when f of x is odd. तो <coughs> सो इसीलिए आपका आई बराबर sine minus pi by two से पाई बाई टू साइन की power seven x d x बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर ये आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया है, तो आप कहीं पर भी रुकने वाले नहीं हैं।
अब हम बात कर लेते हैं अपने अगले question की, question नंबर चौदह। इसमें क्या दे रखा है ध्यान से समझो। इसको डील करने के लिए दोस्तों हम कौन सी प्रॉपर्टी काम में लेंगे, अपने ये वाली प्रॉपर्टी हम काम में लेंगे, ठीक है। इसमें क्या कहा, इसने क्या कहा है कि यदि आपका लिमिट जीरो से टू ए है, और अब टू ए की जगह कुछ भी हो सकता है, पाई हो सकता है, थ्री पाई हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यदि यहाँ पे आपने x की जगह टू ए माइनस एक्स रखा और एफ ऑफ एक्स आ जाता है तो, तो आपका इसका इंटीग्रेशन जीरो नहीं होगा, यानी ये आपका इंटीग्रेशन होगा। यदि ये माइनस आ जाता है तो आपका ये जीरो हो जाता है। तो इस प्रॉपर्टी से इसको हम जो डील करेंगे। तो कैसे डील करते हैं देखिए, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे हम चेक करते हैं कोस की power five two pi minus x, तो ये क्या आ जाएगा आपका कोस की पावर फाइव एक्स। कैसे है मैं बता चुका हूँ आपका ए एस टी सी से। टू पाई ये है आपका थ्री पाई बाई टू से फोर्थ चतुर्थांश, इसमें आपका कोस और सेक पॉजिटिव है। तो टू पाई माइनस एक्स का मतलब क्या हुआ आपका एंगल किसमें है, इस फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कोस क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, इसीलिए आपका क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। तो हम क्या करेंगे, अपनी प्रॉपर्टी लगा देंगे। हम लिखेंगे it is known that, it is known that zero to two a f of x d x बराबर टू जीरो टू ए। ध्यान रखो यहाँ पे जो टू ए है वो आधा हो गया है, यानी ए हो गया है। F of x d x if f of two a minus x बराबर f of x zero if f of two a minus x बराबर एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगले स्टेप में आपका ये क्या आ गया, टू मल्टीप्लाई टू पाई का आधा क्या हो गया, पाई हो गया, कोस फाइव के पावर डी एक्स। और ये हम जब तक करते जाएँगे जब तक कि हमें कोई स्पेसिफिक सॉल्यूशन ना मिल जाए। तो अब अगेन यहाँ पे हम ये सेम प्रोसेस करेंगे, यानी प्रोसेस क्या करना है आपका, हम यहाँ पे देखिए प्रोसेस ये करना है कि हम चेक करेंगे कोस फाइव। अब देखिए टू ए की जगह अब की बार क्या है आपके पास, जीरो से टू ए, टू ए की जगह कुछ भी हो सकता है, फिक्स नहीं है। ऐसा आप कॉन्सेप्ट मत बनाइए कि टू पाई होना चाहिए, फोर पाई होना चाहिए, टू का मल्टीप्लाई में होना चाहिए, नहीं, कुछ भी हो सकता है। तो अब देखिए क्या लिखेंगे, पाई माइनस एक्स। अब देखो पाई माइनस एक्स कौन से की बात हो रही है, इस सेकंड क्वाड्रेंट की बात हो रही है। ये आपका कहाँ से कहाँ तक होता है, पाई बाई टू से पाई तक होता है। तो इस क्वाड्रेंट में आपका केवल कौन पॉजिटिव है, साइन और कोसेक पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव वैल्यू देंगे। तो यहाँ पे ये नेगेटिव आ गया कोस एक्स, और इसकी पावर क्या है, फाइव है। और दोस्तों जब कोई माइनस की संख्या है उसकी पावर ओड है तो उसका माइनस बाहर आ जाता है। फाइव क्या है, ओड, और उसकी पावर क्या हो जाती है, फाइव हो जाती है। अभी मैंने पहले बताया। तो यहाँ पे देखिए अब की बार इसने किसको फॉलो कर लिया, इस सेकंड को फॉलो कर लिया, तो ये आपका क्या आ जाता है, ज़ीरो आ जाता है। तो यहाँ लिखना है चूंकि ये, इसीलिए इसका वैल्यू आपका ज़ीरो आ गया, और टू का साथ में मल्टीप्लाई हो रहा है, ज़ीरो का टू के साथ मल्टीप्लाई करने पर आपका ज़ीरो ही आया है। अगले question की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसको भी प्रॉपर्टी से सोल्व करेंगे। ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे प्रत्येक question पे प्रॉपर्टी लगेगी, ओके, ऐसा डायरेक्ट नहीं, पहले प्रॉपर्टी लगाएंगे उसके बाद हम सॉल्यूशन पे आते हैं। हालांकि अधिकतर question का आप प्रॉपर्टी से ही answer निकाल लेते हैं। तो प्रॉपर्टी यहाँ पे देखिए जीरो से पाई बाई टू आ रहा है, तो कौन सी प्रॉपर्टी, जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी। जीरो से ए की प्रॉपर्टी आपको दोस्तों अलग अलग है, देखिए कंफ्यूजन नहीं होना है। जैसे अभी हमने एक जीरो से टू ए की प्रॉपर्टी देखी, और ये जीरो से ए की प्रॉपर्टी जो है ये कौन सी वाली प्रॉपर्टी है आपकी, यहाँ पे ये वाली ही प्रॉपर्टी है, ठीक है। हाँ, ये वाली प्रॉपर्टी पी फोर वाली, ठीक है। ये पी फोर जो है इनका क्या है, विशेष कंडीशन है, यानी ये प्रॉपर्टी इनसे एक प्रकार से बना हुआ प्रॉपर्टी पी फोर, ओके। और एक प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं, लेकिन ये दोस्तों डिफिकल्ट हो जाएगा इसको यदि आप डायरेक्ट उससे रिलेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको पता नहीं है कि ओड ये उन, क्योंकि बहुत बड़ा फंक्शन है, बहुत बड़ा, आपको ओड इवन चेक करने के लिए यहाँ पे फिर कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो आप है जो इस पी फोर को यहाँ पे काम में ले रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे पी फोर क्या कह रहा है आपका, ए माइनस एक्स कर दो और साथ में आपका डी एक्स कर दो। ये यहाँ पे करते हैं तो आपका आई बराबर क्या आता है, जीरो से पाई बाई टू, एक्स की जगह आपका ए, ए की जगह यहाँ पे देखिए पाई बाई टू है और साथ में आपका डी एक्स आ रहा है। नीचे देखो आपका ओके, अब हम जानते हैं कि आपका sine pi by two minus x क्या होता है, कोस एक्स होता है, और cos pi by two minus x आपका साइन एक्स होता है। तो यहाँ पर आपका क्या आ गया, आई बराबर जीरो से पाई बाई टू, इसके जगह आपका कोस एक्स आ गया, इसके जगह आपका साइन एक्स आ गया, बटे वन प्लस साइन एक्स, इसके जगह इसकी जगह कोस एक्स आ गया। तो हम जानते हैं कि इनका मल्टीप्लाई में हम इनका पोजीशन चेंज करके लिख सकते हैं, कोई बात नहीं, लिख दिया। अब हम क्या करते हैं, इसको इक्वेशन वन दे देते हैं, इसको इक्वेशन टू दे देते हैं। अब हम वन एंड टू को जब ऐड करते हैं तो देखिए आई प्लस आई आपका टू आई आ गया, लिमिट है आपकी जीरो से पाई बाई टू। देखिए इसके नीचे भी वन प्लस साइन एक्स गुणा कोस एक्स है, इसके नीचे भी वन प्लस साइन एक्स गुणा कोस एक्स है, तो ये लिख दिया। अब ऊपर देखो ये और ये ऐड हो रहा है, क्या आ रहा है, sine x minus cos x और आपका plus cos x minus sine x आ रहा है और साथ में डी एक्स आ रहा है। देखो ये आपका ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, यानी आपका टोटल कितना आ गया, माइनस प्लस कैंसिल हो गया, माइनस प्लस कैंसिल हो गया, जीरो आ गया। जीरो बट्टे जीरो दोस्तों क्या होता है, जीरो, और जीरो का इंटीग्रेशन क्या होता है आपका, जीरो होता है। तो टू आई बराबर जीरो यानी आई बराबर क्या आ गया आपका, जीरो आ गया। ठीक है, तो इसका answer है जो आपका जीरो निकल के आ गया है। अब बात कर लेते हैं हम दोस्तों अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न था अपना सोलह नंबर, वो थोड़ा दोस्तों लेंदी था, तो कम से कम वो एक खुद प्रश्न इतना है कि दस से बारह मिनट एक प्रश्न लेगा, तो उसको हमने छोड़ दिया, क्योंकि जो इतने बड़े प्रश्न उनको हम स्पेशल video में फिर सोल्व करवाते हैं। अब सत्रह नंबर प्रश्न आपका छोटा सा प्रश्न है, इसको सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पे हम अपनी यही प्रॉपर्टी काम में लेंगे, ये होता है तो इसको हम यहाँ पर ये लिख देते हैं। तो देखिए ये प्रॉपर्टी लगाते हैं तो आई बराबर आपका ज़ीरो से x की जगह आपका a minus x और साथ में डी एक्स आ रहा है, x की जगह a minus x और यहाँ पर x की जगह आपका a minus x, zero से a x की जगह आपका a minus x. यहाँ पर देखिए इसको अंदर गुणा करेंगे माइनस साइन को तो माइनस ए हो जाएगा, माइनस ए और प्लस ए कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस गुणा माइनस आपका प्लस हो जाएगा, यानी अंडूट एक्स आ गया। और इसको है जो हम इसके पीछे लिख देते हैं, इसको टू दे दो, इसको वन दे दो। अब हम क्या करते हैं, वन प्लस टू को ऐड कर देते हैं, तो आपका देखिए आई प्लस आई क्या हो गया, टू आई हो गया। यहाँ पे लिमिट जीरो से ए है, under two plus sorry under x plus यहाँ पे ऊपर ए माइनस एक्स हमने डायरेक्ट लिख दिया, क्यों, क्योंकि इसके नीचे भी सेम है, इसके नीचे भी सेम है, तो आपका एलसीएम ये है, तो पूरे का एलसीएम यही आ गया।
ओके, देखो ये इससे कितनी बार कटता है, वन टाइम कटता है, तो वन का इंटीग्रेशन आपका कितना होता है, एक्स, एक्स की लिमिट जीरो से अपर लिमिट पुट करते हैं और फिर लोअर लिमिट पुट करते हैं, तो बराबर कितना answer निकल के आया आपके पास, टू आई बराबर ए। तो आई बराबर देखिए क्या आ गया, ए बाई टू, ये इसके मल्टीप्लाई में है तो इस तरफ भेजेंगे इसके डिवाइड में आ गया। अब जो आपके पास है अठारह नंबर question, उसकी बात कर लेते हैं। देखिए ये जो question है वापस से आपका मैग्नीट्यूड वाला question मिल गया जो कि हम स्टार्टिंग में सोल्व किया था। तो मैग्नीट्यूड वाले को कैसे डील करते हैं, यहाँ पे इसको बराबर जीरो रख दो, तो इसको बराबर जीरो रखने से आपका x बराबर क्या आ गया, वन आ गया। यानी इसके दो टुकड़े बनेंगे, एक टुकड़ा तो आपका लोअर लिमिट से यहाँ जो आया है वहाँ तक, दूसरा यहाँ इससे लेके आपका अपर लिमिट तक। ओके, तो इसके दो रीजन बन गए। तो यहाँ हम एक लाइन लिखते हैं, it can be seen that first region आपका कहाँ से कहाँ तक बना है, जीरो से वन के बीच बना है। अब ध्यान से देखो, जीरो से वन के बीच हम कोई भी संख्या लें, कौन सा ले, वन बाई टू ले, और यहाँ पे देखो x की जगह रखें तो माइनस वन, एक बार मैग्नीट्यूड को छोड़ दो तो कितना आएगा, माइनस वन बाई टू आएगा। ये नहीं, ये क्या आ रहा है आपका लेस देन जीरो आ रहा, और वन ले तो आपका क्या आ जाएगा, लेस देन जीरो या आपका is equal to zero value देगा इस रीजन में। तो हम यहाँ पे लिखेंगे it can be seen that x minus one less than zero and equal to zero when x belongs to this region, या इसको आप ऐसे नहीं लिखना चाहते हैं तो इसको ऐसे लिख दीजिए जीरो से वन, बस ये बड़ा कोष्टक लगाना, छोटा कोष्टक नहीं लगाना गलती से। ये वाला इसका मतलब अलग होता है यहाँ पे रीजन के लिए, और इसका मतलब अलग होता है। इसका मतलब ये होता है कि ये भी आपका सम्मिलित है, ये भी सम्मिलित है, नहीं x की ये भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, ये भी वैल्यू पुट कर सकते हैं। जबकि यह ले ले लेते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि आप ना जीरो पुट कर सकते हैं ना वन पुट कर सकते हैं, बल्कि इनके बीच की जो वैल्यूज है वो पुट कर सकते हैं। ये समझिए, महत्वपूर्ण बात है। तो अब हम करते हैं and x minus one greater than zero और इक्वल टू जीरो when आपका वन से फोर में एग्जिस्ट कर रहा है x का वैल्यू, ठीक है, x belongs to और यहाँ पे x belongs to, तो फर्स्ट देखिए, फर्स्ट रीजन हमने कहाँ से कहाँ तक लिया, जीरो से वन तक लिया। इसमें इसका वैल्यू आपका नेगेटिव आ रहा है और फिर हमने बीच में प्लस का चिन्ह लेना है। सेकंड लिया है हमने वन से फोर तक, इसमें इसका वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है। लेस देन जीरो का मतलब क्या है दोस्तों आपका नेगेटिव, और ग्रेटर देन जीरो का मतलब आपका पॉजिटिव, ऐसे समझिए। अब यहाँ पे आपका माइनस साइन हम बाहर लेंगे तो x का एक्स स्क्वायर बाई टू आ गया और वन का x आ गया, लिमिट है जीरो से वन। यहाँ पे x का एक्स स्क्वायर बाई टू आ गया और वन का x आ गया, लिमिट है वन से फोर। अब देखिए इसमें अपर लिमिट पुट करते हैं और लोअर लिमिट पुट करके इसको सोल्व करते हैं, फिर इसको सोल्व करते हैं इसके साथ ही। अपर लिमिट क्या है, वन है, तो वन बाई टू आ गया और ये माइनस वन आ गया, ठीक है। लोअर लिमिट क्या है, जीरो, तो ये भी जीरो ये भी जीरो, यानी जीरो माइनस जीरो आ गया, बीच में प्लस का चिन्ह है। अपर लिमिट तो एक्स स्क्वायर यानी फोर का square minus lower limit, lower limit one है तो वन बाई टू और माइनस वन आ गया, ठीक है। अब हम इन दोनों कोष्टक को खोलते हैं तो यहाँ पे आपके पास one by two minus one आया है, यहाँ पे आपके पास sixteen by two minus four आया है, यहाँ पे माइनस वन बाई टू और माइनस माइनस आपका प्लस हो गया, ये माइनस का है प्लस का कैंसिल हो गया, प्लस का है माइनस का है कैंसिल हो गया, यानी सिक्सटीन बाई टू कितना होता है एट और माइनस फोर कितना आ गया आपका। देखिए हमने गलती की है, गलती चेक करता हूँ मैं। हाँ दोस्तों हमने यहाँ पे गलती की है, देखिए इसके बाहर ये आपका जो माइनस साइन है, ये वाला माइनस साइन, इसको हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं किया, इस माइनस साइन को साथ में लेना है, ये इसके बाहर माइनस साइन बैठा है, ओके। तो ये एक गलती से आपका पूरा answer गलत हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पे अभी हमारा हो गया, ये माइनस आ गया, ये प्लस आ गया। तो अब देखिए minus one by two minus one by two कितना हो गया आपका, हो गया माइनस वन, ठीक है, और ये आपका प्लस का वन, तो ये ये आपका कैंसिल हो, हो गया और ये आपका वन बच गया। तो यहाँ पे कितना आ गया आपका eight minus four, four plus one कितना फाइव, तो इसका answer आ रहा है आपका फाइव, ठीक है। तो आज की इस video में दोस्तों इतना काफ़ी है, अगले video में हम फिर मिलते हैं इसी के साथ। आपका तब तक धन्यवाद। और दोस्तों कहीं कोई गलती लगी है तो नीचे कमेंट करके बता दें ताकि उसे अगले video में इम्प्रूव किया जा सके।